नमस्कार दोस्तों, यह टूल टेस्टेड है और पावरफुल है। इस टूल की मदद से मैं आपको एक मोबाइल में प्रैक्टिकल करके दिखाऊंगा। मेरे पास जो मोबाइल है वो J two five zero F model है सैमसंग का। तो मैं पहले इस ऐप को इंस्टॉल कर लेता हूँ कंप्यूटर में, और इसको इंस्टॉल करने के बाद में सैमसंग का ड्राइवर भी इंस्टॉल कर लेता हूँ। दोस्तों ये टूल में एम आई के सेट भी हो जाएंगे और सैमसंग का भी हो जाएगा। एम टी के के सी पी यू जो है उसमें जो भी एम टी के सी पी यू जिस मोबाइल में सेट है उन मोबाइलों के एफ आर पी हो इससे इस टूल की मदद से हो जाता है। यह टूल फ्री है, आप इस टूल को नेट से डाउनलोड कर सकते हो। इस टूल का नाम यही है और इस टूल को चलाना भी बहुत इजी है। बस इसमें आपको ड्राइवर इंस्टॉल करने का जो है प्रोसेस उसको थोड़ा ध्यान में रखना पड़ेगा। अगर सैमसंग का लॉक खोलना चाहते हो एफ आर पी वगैरह तो सैमसंग ड्राइवर, अदर कंपनी का खोलना चाहते हो एम टी के या एम आई का तो Qualcomm C P U M I में जो है क्वालकॉम ड्राइवर इंस्टॉल करना पड़ेगा। तो दोस्तों मेरा ये जो सेटअप है ये इंस्टॉल कंप्लीट होने पे पूरा हो चुका है। दोस्तों यह टूल जो है वो लेटेस्ट फ़ोनों में सपोर्टेड है और इस टूल को चलाने के लिए आपको इस ऑनलाइन आना पड़ेगा, क्योंकि ये टूल जो है वो नेट के बिना काम नहीं करेगा। ये तो आपको पता है ही, एफ आर पी लॉक जो है वो लेटेस्ट फ़ोनों के बॉक्स से टूटता है। कुछ मोबाइल ऐसे हैं जो बाईपास लॉक टूट जाता है, कुछ मोबाइलों की जो लॉक है वो ये जो सॉफ्टवेयर है, ऐसे सॉफ्टवेयर बहुत सारे हैं, उन उनके माध्यम से भी लॉक टूट जाते हैं। तो इसी सॉफ्टवेयर को मैं आपको चला के दिखाता हूँ और एक मोबाइल में प्रैक्टिकल करके दिखाता हूँ। आप भी इस सॉफ्टवेयर को डाउनलोड करके आप प्रैक्टिकल कर सकते हो, ये काफ़ी काम का चीज़ है। मैं एक बार सैमसंग का ड्राइवर इंस्टॉल कर लेता हूँ, क्योंकि मैं सैमसंग के मोबाइल में एफ आर पी लॉक हटाऊँगा तो सैमसंग का ड्राइवर इंस्टॉल करना ज़रूरी है, नहीं तो मोबाइल कनेक्ट नहीं होगा। और इस ये जो Samsung J two five zero जो मॉडल है, इसको आपको एफ आर पी लॉक हटाने के लिए आपको डाउनलोड मोड पे लाना ज़रूरी है। डाउनलोड मोड सभी को मालूम है, वॉल्यूम का डाउन बटन और होम बटन और पावर बटन को एक साथ प्रेस करेंगे तो डाउनलोड फंक्शन ओपन हो जाता है और उसके बाद ये डिवाइस को कनेक्ट करेगा। अगर आप डाउनलोड मोड पर नहीं लाओगे तो इसके एफ आर पी लॉक तोड़ नहीं पाओगे। दोस्तों इस टूल से कौन कौन से मोबाइल की जो अनलॉक होंगे तो मैं आपको वो चीज़ बाद में बताऊंगा। पहले मैं जिस मॉडल की एफ आर पी लॉक हटाऊँ हटा रहा हूँ उस मॉडल को मैं आपको पहले दिखाता हूँ, टाइम वेस्ट ना करते हुए। तो चलते हैं। पहले मैं चेक कर लेता हूँ कि डिवाइस जो है वो कनेक्ट हुआ है कि नहीं हुआ। उसको चेक करने के लिए डिवाइस मैनेजर पर जाना पड़ेगा और अगर सेट कनेक्ट हो जाता है तो उसके बाद में सैमसंग एडवांस नाम का जो फंक्शन है इस टूल के अंदर, उसके अंदर जाना है।
अब मेरा डिवाइस देखिएगा कनेक्ट हो गया। अभी मैं सैमसंग एडवांस वाला जो टूल है इसमें मैं जाता हूँ और ऊपर आप देख सकते हैं J two five zero model जो है उसको मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ और उसके बाद में रिमूव एफ आर पी में सिंपली क्लिक करूँगा। और जैसे मैं इसको क्लिक करूँगा दोस्तों, आपको स्क्रीन पे जैसे दिखाई दे रहा है इस तरीके से आपका लोगो मतलब मोबाइल में जो है इस तरीके से शो होगा। और उसके बाद में एक येस एक मतलब ई डी बी एनेबल का एक फंक्शन आता है जिसको आपको ओके करना है। ये ओके कर देता हूँ मैं पहले सेट को, और उसके बाद में एफ आर पी अनलॉक होगा। अगर आप ये ओके नहीं करोगे तो एफ आर पी अनलॉक नहीं होगा। और इसमें एक चीज़ और है दोस्तों, जैसे कि आपका सेट जो है वो जे टू दो हज़ार अट्ठारह है, लेकिन इसमें जे सेवन प्राइम ऐसा कुछ मॉडल दिखा रहा है। ये कॉमन प्रॉब्लम है। आप जब एफ आर पी लॉक हटा लोगे तो एक बार इसको वाईफाई से कनेक्ट करके इसको अपडेट कर लेना। तीस एम बी का फाइल इसमें अपडेट होगा और अपडेट होने के बाद में वो सेम वापस वो पोजीशन में आ जाएगा, जे टू दो हज़ार अट्ठारह मॉडल हो जाएगा। तो अब बात करते हैं इस टूल में कौन कौन से मॉडल होंगे। जैसे कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं एम आई के सेट जो है ये मॉडल कुछ है, ये अनलॉक हो जाएंगे, एफ आर पी हो या एम आई अकाउंट हो। इसमें रेडमी फाइव प्लस भी है, रेडमी नोट फाइव प्रो भी है, रेडमी फाइव ए भी है, रेडमी फोर ए भी है, रेडमी थ्री भी है। उसके बाद में और भी बहुत सारे फंक्शन है इसमें। अब <clears throat> side में आप जैसे देख पा रहे हैं एल जी के है, क्वालकॉम के है, एम आई के और एम टी के के है। अगर इस टूल इस टूल से मैंने पहले जो अभी मॉडल के जिसके एफ आर पी लॉक हटाया तो ये टेस्टेड, इसका मतलब ये है कि ये टूल जो है वो टेस्टेड है। आप इसी तरीके से अलग अलग मॉडल जैसे सैमसंग में भी बहुत सारे मॉडल में है, उसके बाद में एल जी के तो बहुत कम आते हैं, क्वालकॉम के ज़्यादा मिलेंगे, एम आई के और एम टी के के आपको ज़्यादा मिलेंगे। इस टूल को जैसे जैसे आपके पास मॉडल आते रहे, इस टूल को आप प्रैक्टिस करते रहे, आपको एक एक मॉडल के बाय स्टेप बाय स्टेप तो आपको ऑटोमेटिकली समझ में आ जाएगा दोस्तों।